next to run check the given number is 10 or not इसकेस में जब चेक क्या करना आप runtime बर कोई भी number keyboard से एंटर करो है तो नमबर के respect में test करें given number exactly 10 के equivalent है और not equivalent है यह टेस्ट लिए रहा है अगर equal नहीं देन just no इसकेस में condition क्या test करेंगे जब भी equality के लिए test कराना always use क्या करेंगे equal equal operator जब भी not equality के लिए test करेंगे उसके अगरों not equal operator similarly smaller के लिए test करना condition smaller के लिए condition apply करेंगे यूजिंग less than और maybe यूजिंग less than equal से में लेकर greater than के लिए condition apply करना जाने उसके करेंगे greater or greater than equal like that इसके सब्सक्राइं एक्जांपल के इसमें टेस्ट करना चेक दा given number is 10 और not इसका number exactly 10 होगा तो उसके समय एक्वेलेंट किसके नंबर का वेल्यूगा 10 के equal है then condition true otherwise false condition always 10 true के respect में अप्लाई होते हैं ना कि false के respect में तो currently अगें इस problem को solve करने के लिए सब्सक्राइब रिक्वाड क्या होगा अगें अधिक नंबर को टेस्ट करना एंट इंटर इंडी नंबर देस्टीन इसके सब्सक्राइब करेंगे सम्मेसिश के दूर एंटर नंबर तेन इसकेने किसी भी वेरी इसके लिए इंपूट कराएं वा युजिंग इसकेने फॉंक्शन्स परसेंटी एड्ड्रेस ऑफ नंबर देन थार्ड स्टेप एप्लाइं प्रॉसेसिंग लॉजिक्स क्रेंट इस प्रॉड्रम को क्रेंट करने का एक्जेक्टी परबस के यह देन यह स्टेट पर जबस प्रॉड्रवाइस किसमें एक कंडीशने क्या राइट करेंगे कंडीशन में से टूर्व के राइट होता है यह से एफ नमबर मिस वैरीवल नंबर का वैल्यू टैन के एककोल एक दूर्ट नंबर एककोल एककोल टैन करेक चंडीशन टूह ए एपर के इंद सब्सक्रेंट इल्ग उस्क्राइब स्वार्प में इसाइड यह था वह यवी सुंद सब्सक्कारि करा लेंगे टर्वाइब सुअन पर में इंशिंट cents और ए ěसके क्वाइब तरिश यूसमेels masculine नो नमबर इस्ट्रोट एक्वालेंट तू देन इसके इसके साथ टू पाट के लिए अपला हो था ना कि फॉल्स के लिए रीज़ कंडिशन सेटेस्फाइब हो रहा है सेटेस्फाइब होने के समय तू पाट टू एक्सपाइब करें इंसाइट और ऑपरेशें पोई इंसाइ एल्स ब्लोग